शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें हुआ अपार कर दो अवई अबवाब अबू़ कर दूख। प्रूबूएअ चर्ट आपियोग मै। कार यािज इंच अपार मैं बादको की अजम पार इंच जख़ दुख। कार शुब याि अजम अञारी कRI दख़ाइओे पीजेने हाएएएइप हाएएएपहाएएप फजिए लुथ छफ़ हाएएएएएप! हाएएएप हाएएएएप ुईफ्ण है! इनना बत्त.. आप समझते क्यों नहीं चोटे को इस अब जागीर के बाहर बेजने का मतलब ये होगा कि वो बेकुसूर नहीं कुसूर वार है और दूसरे ये कि मैं उसकी जिन्दगी की इफाज़ाद मैं खुद कर सकता हूँ तुम चुप रहा हूँ जब बड़े बात करते हो तो बीच में बच्चे नहीं बोलते तुम अपने कमरे में जाओ मुझे विक्रम जब को जुरूरी बात करनी है जाओ दुश्मन को कभी कमजोर नहीं समझना चाहिए विक्रम मैं चोटे की जिन्दगी को जोखं में नहीं डालना चाहता हूँ उसे जाने दो मेरी ये बात तुम हुग समझकर मालजो आपका हुग तुम सरांखों पर लेकिन मैं पोच्छता हूँ आपका वरोसा मुझे पर से क्यों उट गया मैं जानता हूँ पुराना दोस्त नए दुश्मन का भेस पदल कर सांप की तरह ड़क्रम जब ओ विक्रम सिंग आओ तुम्हारे लिए एक तौफा लेकर आया हूँ इस लाश को अच्छी तरह देख लो जो तुम्हारे छोड़े भाई के जुर्म की एक नई दास्तान सुना रही है भुला अपने दादा को जिसके सचाई पे तुम्हे अपने आप से में जादा विश्वास है और को उससे के इस मुर्दे की आखों से आके मिलाकर फिर कोई नया जूट बोले फिर कोई नया फरेप देने के कोशिश करे ताकि उसकी बुज़गी का भरम भी रह जाए और पोतों वो चंद दिनों की जिन्दगी और देने के लिए और कितने बेगुनाओं को बली बेचाने के लजाम अपनी बूरी करदन पे ले सके का बुलाओं उसे इस हकीकत की रोटनी में ताकि सारी दुनिया को उसका असली चेहरा दिखाई दे और तुम्हारी आखों से को उसका पहला जुर्म यह है कि उसने कुंदन की बेहन के इजज़त की इस नुटी। उसका दूसरा जुर्म यह है कि वह मेरी बेहन का गाति Him आ और अपने तीसरे शिकार कुंदन को खत्म कर को उसने यह समझ लिए उन्यव मारे भाई के चौते और आखरी जूम ने उसके तबाम पिछले जुर्मों से पर्दे उठा दिये और से देखो ठाकूर इन बेजान मुर्दा हातों में आज भी खातिल की वो निशानी जिसे तुम या तुम्हारा दादा नहीं जुटा सकता जिन्दा सबूत के तौर पे मौजूद है जो चीक चीक कर ऐलान कर रही है कि तुम्हारा भाई मुझ्रिम है गतिल है खूनी है हद्ध्यारा है का तादा जी ये क्या कि आपने है लेकरव मुदां है जो अंकी तिससे बिलाने के काबिल नहीं जोर्ड हो जाना ही अच्छा बेदे, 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 बोचे, बपाफ, बपाफ! दरादी? बेदे, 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 बेदे झाल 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 कि अगुद्ध दोश्ति का थे इस वक्त तुम्हें हमारे और हमें तुम्हारी जरूरत है आओ चाचा तुने ठीक ही कहा था वक्त वाके ही हमारे साथ है अब एक इसे मारने आएगा और दूसरा बचाने और हमें तो नहीं चाहिए आओ चाचा भीवा जस्वान आओ इदर आओ और धर दो टक जढे पर यगक चुल चुल फट little! अपूँना पिर खबा गाइ! बाइ़ गाइ़! बाइ़ भूँना! झाल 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 एक जाल झाल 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 आज मैं भी सर पे कफन बांद कराया हूँ। इस धर्म युद्ध में मेरी मौत तो हो सकती है। मेरी हार नहीं हो सकती। मेरा रास्ता छोड़ दे ठाकर। आज मैं तेरे भाई को अपने साथ लेकर ही जाओंगा। इसकी मौत मेरे हाथ लिक्ती। मौत और जिन्दगी के फैसा करने का हग पिछली साथ पुष्टों से सिर्फ हमारे पास है। फैस्ता करने का हग सिर्फ मुंसिफों को होता है ठाकर। तुम जैसे बे इनसाफों को नहीं। तुम्हारे इंसाफ के तो दो तराजू है एक दुनिया वालों के लिए और दूसरा अपने इस बाई के लिए हमारे इंसाफ पर शक करने की जुरत पहली बार तुम ने की है और इसका अंजाम तुम नहीं जानते क्या हो सकता है रामगड का इत्हास इस बात का कवा है और हमेशा रहेगा के ठाकुर विक्रम सिंग के इंसाफ के दो नहीं सिर्फ एक ताजू है जिसके एक परड़े में जिन्दगी और दूसरे परड़े में मुख ने कोई भाए भाए नहीं कोई भाए भाए नहीं इस वक्त तत फिरा मेरे रिष्टा एक क्यक्क आंग जबने क्या कोड़े अरै कर दो हुआ हुआ हुआ! हुआ हैіे! हुआ है! हुआ हुआ! माफ करना मेरे दोस्त दादाजी के एक जूट की वज़े से इनसाफ करने में थोड़ी देर हो गए देख लो परताब इनसाफ आज भी हमारी हद के बाहर नहीं गया हमारी हद के बाहर नहीं गया पर में यूदे हमारी हद के बाहर नहीं गया झाल झाल